दोस्तों नमस्कार आज के हमारे इस वीडियो में मैं बहुत ही महत पूर्ण जानकारी आपको देने वाला हूँ कि अगर आपका कटड़ा, कटड़ी, बचड़ा, बचड़ी, अगर प्लास्टी की कोई चीज खा गया है ना, तो आपको क्या करना चाहिए, भाई, कौन सा प्र अगर अली जी और इन्होंने लिका है, सर मेरा एक बफिनो काफ कटड़ा है, शिक्स मन्त एज है और प्लास्टिक वाला सौपर खा गया है, वरी होने की जरुरत है या नहीं है, कोई सोलुशन बताइए प्लीज, देखिए, प्लास्टिक खाना, गंदी चीज खाना, जो खा है, अखाद्य चीज खाने वाली बिमारी, तो ये पाई का ना हो, इसके लिए तो मैंने आपको कई बार प्रबंद बताएं भी हैं, हर परकार की दवाएं आपको बताई है, और उसमें कुछ चीजे हैं, जो इंपोर्टेंट है, और वो है नमबर वन, पहले में ये तोड़ वार्मिंग, नमबर टू, लेवर टॉनिक, और नमबर थ्री पे जो चीज आती है, वो है, मिलको फीड, प्लेटिनम, ये तीनों चीजें अगर आपने कर ली, तो वह काफ, वो गाइब हैं, जो भी पसू है, वो प्लास्टिक नहीं खाएगा, यानि कि अजाई नहीं करेगा लेकिन आपके केस में क्या हुआ, खा गया है साब, अब क्या करें, तो देखिए, अब उसका क्या क्या होगा, ये मैं आपको बता देता हूँ, नमबर वन, वहाँ जो नुकसान होगा, वो ये हो सकता है, कि उसको धीरे धीरे करके, दो चार दिन, पास सा दिन, मैना, दो मैन साल भर बाद, उसको आप रहाने लगे, तो अगर उसको बार बार आप रहा रहा है, तो समझ लीजिएगा, जो प्लास्टिक खाई थी, उसने तकलीप कर दी, लेकिन ये तकलीप तुरंत नहीं होती, अगर वो पेट में चली गई है, तो पेट में, जो पेट का हिस्सा है, बहुत बड़ा होता है, और अब 6 महीने का हो गया है, तो रूमन विक्सित हो गया है, तो रूमन में वो एक तरफ पड़ी रहेगी, अब उसके दो हास्र हो सकते हैं, पहला ये होगा कि वो पड़ी है, और कभी ना कभी जुगाली में उट गई, जुगाली क्या होती है, पह यहाँ होगा वो उदर से बाहर निकाल देगा भाई यह तो सबसे stress काम होता है अगर माल लीजिये बाहर नहीं निकली तो क्या होगा वो पेट में फिर आगे जाएगी और आगे जाकर के अगर वो रेटिकुलम में रुकती है तो रेटिकुलम में बहुत सारी चीज़ें बार फस जाती है नतिजा बार बार आफर आने लग जाता है वो इस्तिती खराब होती है या फिर आगे आंतों में जाकर के कहीं फस जाती है तो फिर गोबर नहीं करेगा तो गोबर नहीं करेगा तब जाकर करना और यार इसने प्लास्टिक खाई दी लेकिन अब इसमें कित प्लास्टिक खाई है उसके लिए मैथी यहां एक मिस्रन बना लीजिया मैथी ये ग्रोथ में भी अच्छा रहेगा मैथी लीजिए आप जैसे आपने 500 ग्राम मैथी ली ठीक है मैथी के साथ आप लीजिए काला नमक काला नमक और आपने 200 ग्राम काला नमक लिया इसके बाद आप लीजिए अजवाइन अजवाइन डिवार्मिंग करवा दीजिए लिवर्टोनिक दे दीजिए मिलकोफिट प्लेटिनम दे दीजिए और मेथी, काला नमक और अजवाइन अजवाइन जो है ये भी आपको 200 ग्राम लेनी है इन तीनों को पहले मेथी को गरम कीजिए सेकिये, फिर पाउडर बना लीजिए अजवाइन को हलका सेकिये फिर पाउडर बना लीजिए काले नमक को कूट पीस करके पाउडर बना लीजिए तीनों का mix up करके एक डिबे में रख दीजिए और एक एक समच सुवे शाम या एक टाइम उसे लगातार आप देते रहें तो दीरे दीरे करके उसका digestion इतना मजबूत हो जाएगा कि भाई जो प्लास्टिक खाई थी न हो सकता है कि वो नुकसान ना करें तो ये काम आप करके और अपने कटरे को बिलकु ठीक कर सकते हैं